गाईत्री सादक नू देवी वर्दान दे रूपित सद्बुद्धी प्रापत हुन दी है अते उस दे परकाश तो ओह सारियां कमजोरियां उल्जना मुश्कला हल हो जान दिया हन जो मनुख नू दीन हीन दुखी दरिद्र चिंतन अते घुमरा कर दिया हन पंडित श्री राम पुस्तक नाम गाईत्री महाविज्ञान की जानकारी गाईत्री ओहो देवी शक्ती है जिसने नाल संबंद स्थापत करके मनुख अपने जीवन देविकास दे मार्ग विच बहुत सा एता प्रापत करदा है गाईत्री तो आतम संबंद करण वाले मनुख विच निरंतर इक जेही सुखम अते चेतन बिजली दी तारा संचारित होन लग दी है जो मुख रूख रूप तो मन बुद्धी चित अते अंते करण उते अपना परबाप अपन दी है अते मनुख दे दुख स्मापत होन लग दे हन ब्रह्मा दी इच्छा शक्ती ही गाईत्री है चार वेदा दी रचना तो पहला चोवी अखरी गाईत्री मंतर दी रचना किती जड शिष्टी दा संचालन करण वाली शक्ती दा ना गाईत्री है अते प्रकिती अते चेतन शिष्टी दा संचालन करण वाली शक्ती दा नाम सावित्री है गाईत्री माता है ता वेद उस्दे पुत्तर तो हड़े सामने पेश है पुस्तक गाईतरी महाविज्यान जिस विच लेखक ने गाईतरी शाष्टर संबंदी जानकारी रिशिया दे अनुभव अते ओनादिया रचनामा अते गाईतरी तो संबंदित सारिया जानकारिया दा विशलेशन कर दे होए साधना दी शेष्टता दे बारे दस्या है पुस्तक दे कुजंज जिवें गंगा अते यमुना दी तारामा दे मेलना सरस्वती दा निर्मान होया उसे तरह सती अते तम दे सुमेल तो रज्ज दा निर्मान होया जिसनों तिन तारा वाली प्रकिती भी किहा जानना है सुख्खम प्रकिती ओ है जो आदि शक्ति गाईतरी तोत्पन हो के सरस्वती, लक्ष्मी, दुर्गा विच वंडी जान्दी है। जिस तरह रेडियो स्टेशन ते बिजली शक्ति दे माध्यम तो गालबात संभव हो जान्दी है। पूर मात्रा विचापत किते जा सक्दे हन। गाईतरी मंतर दे चोवी एक्खर हन। जिन्ना दा संभन शरीर दियां चोवी ग्रंथिया नाल है। जिन्ना दे जागरित हों ते अधिक जगत दे महत्तपुरन तक्ता ते परवा आपेंदा है। गाईतरी साधना पावे नी स्वार्थ पावना तो किती जावे जा काम ना लई। उसदा फल जरूर मिलदा है। गाईतरी दी पापनाशक अते शक्ती वर्दक तक पस्यादा जिकर करदे हों लेखक, अश्वादवर्थ, तितिक्षा, तप, उक्वास, भ्रमचर्य, चंद्रायन अते मोन व्रत दा उलेख भी करदे हन। दुनिया वी जतन असफल हो रहे हों, परिशानिया हाल करन दा कोई मार्ग समझना आ रहे होवे, ता गाईतरी अनुष्ठान साड़ा सहारा बंदे हन। अते सफलता, गाईतरी दिश्राप्तों मुक्ती अते उतकीलन दा पेद, गाईतरी नाल्यग दा संबन्द, गाईतरी साधना कदे निरर्थक नहीं होंगी।